फेस्टिव और वेडिंग सीजन में लोग धड़ल्ले से गाड़ियां खरीदते दिख रहे हैं। अक्टूबर से शुरू हुआ ये ट्रेंड नवंबर में भी जारी रहा। खासकर 2-व्हीलर्स की बिक्री फुल स्पीड में बढ़ी है। Society of Indian Automobile Manufacturers यानी SIAM ने नवंबर का vehicle dispatch data जारी किया है। इस डेटा में मैन्युफैक्चरर्स की तरफ से डीलर्स को दिए जाने वाली गाड़ियों के आंकड़े होते हैं। SIAM के मुताबिक नवंबर में 2-व्हीलर और 3-व्हीलर की बिक्री में Year-on-Year 31% का उछाल देखा गया है। करीब सवा सोलह लाख 2-व्हीलर्स बिके हैं, लेकिन पैसेंजर व्हीकल्स की सेल्स में महज 3.7% की ही ग्रोथ हुई है। ये शार्प ड्रॉप है अक्टूबर में 16% की ग्रोथ के मुकाबले। कार और एसयूवी की कमजोर बिक्री की वजह डीलर्स के पास बहुत ज्यादा इन्वेंट्री का रहना है। दरअसल पैसेंजर व्हीकल सेगमेंट में एसयूवी की बिक्री कमजोर रही है, जिसके चलते डीलर्स के पास इन्वेंट्री क्लियर नहीं हो पाई है। FADA ने भी कार कंपनियों से अट्रैक्टिव स्कीम्स लाकर स्टॉक क्लियर करने की अपील की है। अब देखना होगा नए साल में नए मॉडल्स और वेरिएंट्स के आने से पैसेंजर व्हीकल की बिक्री कितनी बढ़ती है। ऐसे ही स्पॉट वीडियो एनालिसिस के लिए क्विकली NDTV Profit Hindi को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को शेयर और लाइक जरूर करें।